जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल foji maths academy में। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही अच्छा वीडियो आप सभी के लिए गुड न्यूज़ वाला वीडियो है, बहुत ही शानदार वीडियो। वीडियो में एंड तक बने रहिए। इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट जानकारी देने वाला हूँ, साथ में गुड न्यूज़ भी देने वाला हूँ। तो जितने भी दोस्त तैयारी कर रहे हैं SSC GD की, उन लोगों के लिए दोस्तों आप सभी को पता है SSC GD की वैकेंसी की जो डेट थी नोटिफिकेशन की 25 मार्च थी, लेकिन 25 मार्च को नहीं आई किसी कारणवश। आप सभी को पता है वैकेंसी इसकी जो नोटिफिकेशन होती है या इसका रिजल्ट होता है SSC GD के, वो एक दो दिन आगे पीछे होते रहते हैं, ज़्यादातर आगे होते हैं, पीछे नहीं होते हैं। लेकिन उससे आपको कोई मतलब नहीं है, फॉर्म जब आएंगे तब भर देंगे। लेकिन आज और कल का दिन जैसे कि आप सभी को पता है थोड़ा सा मुश्किल है, होली का दिन है, तो नोटिफिकेशन आने के चांसेस बहुत कम है। लेकिन 30 तारीख तक या 31 तारीख तक आपकी नोटिफिकेशन आ जाएगी, उसमें कोई संदेह नहीं है। वैकेंसी कहीं आगे नहीं जा रही है, वैकेंसी पक्का आएगी 101%, क्योंकि इसकी डेट देने के बाद में वैसे भी वैकेंसी एक साल डिले। लेकिन दोस्तों कई बार आप सभी को पता है, बहुत सारे बच्चे मेरे को पूछते हैं DOCUMENTS के बारे में कि सर DOCUMENTS नए बनाए या नहीं बनाए। इसके बारे में एक बार पहले भी वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन ये वीडियो और भी थोड़ा सा अपडेटेड वीडियो है, थोड़ा सा और आपको मैं इसमें खास जानकारी देने वाला हूँ, तो वीडियो को आप एंड तक देखिए। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं, गुड न्यूज़ की अगर बात करें तो बहुत सारे बच्चे मेरे से बुक के बारे में बोलते हैं कि सर किस कैसे तैयारी की है आपने, कौन सी बुक लेनी है हमको, कौन सी बुक से हम तैयारी करें। उसके लिए तो सबसे पहले मैं आपको खास बात बता देता हूँ कि बुक से आपको तैयारी करनी करनी है। ऑनलाइन भले ही आप कोचिंग करो, जैसे मेरे चैनल पे चल रही है, दूसरे पे COMMANDO ACADEMY पे ऑनलाइन लाइव क्लासेज चल रही है आपके लिए, ऑनलाइन क्लासेज चल रही है, टोटल कोर्सेज चल रहे हैं, लेकिन फिर भी आपको बुक आपके पास में होना जरूरी है, क्योंकि बुक से जो तैयारी करने का मजा है वो ऑनलाइन क्लासेज में भी नहीं है। तो बुक तो आपके पास में होनी चाहिए, ऑनलाइन क्लासेज इसलिए कि आप उसमें देख के कुछ सीख सको, लेकिन बुक आपके पास में होनी चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले आपके पास में जो मेरी, मेरे ख्याल से जो मैंने कई बार आपको सजेस्ट किया, इससे पहले मैं हर वीडियो में सजेस्ट किया हूँ, तो वो बुक है कि आपके पास में ओल्ड पेपर की एक बुक होनी चाहिए और साथ में मॉडल पेपर की। ओल्ड पेपर भी हो और मॉडल पेपर भी। ओल्ड पेपर इसलिए ताकि आपको पता चल सके कि इसमें किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, जीके का लेवल क्या होता है, रीजनिंग का लेवल क्या होता है, मैथ का लेवल क्या होता है और हिंदी का लेवल क्या होता है। क्योंकि होता क्या है कि जो आप जीके की बुक लाओगे उसमें आईपीएस लेवल के भी क्वेश्चन होते हैं, लेकिन अब आप उनको तैयार करने बैठ जाओगे तो उसमें कितना टाइम जाएगा। तो आपको पास में लेवल यानी किसका क्या लेवल है, इसके में किस लेवल के एग्जाम होते हैं, किस लेवल का इसमें पेपर आता है, तो वो आपको जानना जरूरी है। तो दोस्तों ये अग्रवाल पब्लिकेशन की बुक है, बहुत ही शानदार बुक है, इसमें प्रैक्टिस सेट है, कम से कम आपके पास में 13-14 इसमें ओल्ड पेपर है। उसके अलावा ओल्ड पेपर के अलावा मॉडल पेपर भी साथ में अटैच है 20 से आसपास, और ये अमेजन पर आपको बेस्ट सेलर बुक भी दिखेगी, आप वहां से अमेजन से जाके परचेज कर सकते हो। बहुत ही कम प्राइस है इसमें, बहुत कम प्राइस में बहुत ही अच्छी बुक दी हुई है, इसीलिए बेस्ट सेलर बुक हो रखी है SSC GD के लिए। आप जाके जैसे डिस्क्रिप्शन में लिंक आप कलेक्ट करोगे उस पर आप जाके देख लोगे, सबसे बेस्ट सेलर है। तो बेस्ट सेलर का मतलब है कि सबसे ज़्यादा SSC GD की जो बुक बिकने वाली है वो यही है।
और उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न ये है कि इन्होंने जो बुक जो प्रिंट की है उसमें सबसे खास बात है कि ओल्ड पेपर भी है और मॉडल पेपर भी है, ताकि आपको पता चल सके, आपके पास में कयास हो सके, आपको पता चल सके कि एग्जाम कैसा होता है और आप अपने आप को जांच सको कि मेरे कितने नंबर आते हैं, मेरे को कितनी मेहनत की ज़रूरत है। मॉडल पेपर से ओल्ड पेपर से यही सबसे बड़ी खास बात होती है कि आप जांच सको अपने आप को कि आपके कितने नंबर आ रहे हैं। तो एक बार अच्छे से खुद को जांच लीजिए। उसके बाद में अब दूसरी बात रहेगी कि मॉडल पेपर जब आप दोगे तो आपको पता चलेगा बार बार कि आपकी निरंतर तैयारी हो रही है, उसमें कुछ आपकी प्रोसेस हो रही है या नहीं हो रही। हर रोज आप एक मॉडल पेपर करके तो आपको पता चल जाएगा, ठीक। अब इसके बाद में बात करते हैं DOCUMENTS की। मैंने कई बार बोल चुके हैं दोस्तों, जब तक वैकेंसी एक दो दिन दो चार दिन डिले होती है तब तक आपका जो मोस्ट काम है वो है DOCUMENTS कंप्लीट करने का। आपके जो DOCUMENTS है उनको सही करने का। जो EWS वाले जो बच्चे हैं वो उनका आपको सभी को पता है, कई बार बाद में वो पछताते हैं कि सर हमने नहीं फॉर्म अप्लाई नहीं किया था। उसमें कुछ लिमिटेशन होती है कि भाई आपका इस डेट से पहले का होना चाहिए या इस डेट तक आपका अवेलेबल है। तो जितने भी EWS वाले हैं जो बच्चे हैं उनको अब अप्लाई करना है एक अप्रैल के बाद में, एक से दो अप्रैल के बाद में ही अप्लाई करें, अभी अप्लाई नहीं करें, नया बना लीजिए ताकि आपके काम आने से जब आपका एग्जाम हो उससे पहले का आपका होना चाहिए। ये इसका जो मतलब नियम है उसमें आपको उससे पहले का होना चाहिए। साथ में OBC SC ST वाले जो बच्चे मेरे को बोलते हैं सर हम नया बनाएं या पुराना रहने दें या नया बनाएं, तो अगर आपके अभी का बनाया हुआ है मतलब दो तीन महीने के अंदर अगर आपका कोई DOCUMENTS बनाया है तो उसको नया बनाने की जरूरत नहीं है। लेकिन हाँ, अगर कहीं पे भी आपके फादर के, आपके मदर के अगर नाम में कहीं पे भी थोड़ी बहुत भी मिस्टेक है, अगर छोटी सी भी अगर मिस्टेक है तो भी आपको नया बना लेना चाहिए। और उसको आपके माता पिता के जो आधार कार्ड है उनके DOCUMENTS उसमें वो कोई गलत भी है तो उसका कोई संदेह नहीं है, हमको उससे कोई मतलब नहीं, उसमें गलत है, लेकिन आपके DOCUMENTS में आपके आपके माता पिता के नाम बिल्कुल करेक्ट होने चाहिए, हिंदी में और इंग्लिश दोनों में, नहीं तो आपका फॉर्म हो जाएगा रिजेक्ट, ठीक है। बाद में फिर घूमते रहोगे, वेरिफिकेशन के टाइम पे फिर एफिडेविट लगाते रहोगे और उससे कुछ नहीं होगा, एफिडेविट लगाने के बावजूद भी कुछ नहीं होगा, उसके बाद में भी लास्ट में फॉर्म रिजेक्ट होना है। तो ये DOCUMENTS डोमिसाइल जो मूल निवास है, क्योंकि ये वैकेंसी स्टेट लेवल पर भी कर दी जाती है, इसकी सिटी स्टेट लेवल पर भी डिसाइड की जाती है, तो आपके पास में मूल निवास का भी करंट वर्जन होना चाहिए। करंट वर्जन का मतलब है कि बिल्कुल अच्छा सा होना चाहिए, जो आपके स्टेट का मूल निवास है वो उसमें जो आपके माता पिता का नाम है वो भी बिल्कुल सही होना चाहिए। अगर उसमें कोई भी गलती हुई तो भी आपको उसका मतलब हर्जाना भुगतना पड़ेगा और बहुत बड़ा होगा, क्योंकि वैकेंसी चार साल बाद आ रही है, अगली वैकेंसी फिर चार साल बाद, तो तब तक आप ओवर एज भी हो जाओगे दोस्तों। तो ये कुछ DOCUMENTS. अब बात रहती है NCC वाले बच्चे काफ़ी बार बोलते हैं कि सर जो NCC के हैं उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट का नियम तो है कि जितनी भी NCC के बच्चे हैं, यानी सेंट्रल लेवल की जितनी भी वैकेंसी है उसमें NCC के बच्चों को सी सर्टिफिकेट वाले को पाँच नंबर, बी सर्टिफिकेट वाले को तीन नंबर और ए सर्टिफिकेट वाले को दो नंबर मिलेंगे। तो क्या सर SSC GD में मिलेंगे?
SSC GD में। तो दोस्तों हो सकता है कि इस बार NCC के नंबर मिले। बहुत सारे बच्चे मेरे से बोलते हैं कि सर NCC का फायदा क्या है। वैसे सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये रूल कर दिया कि NCC के जितने बच्चे उनको जो मैंने क्राइटेरिया बताया जैसे पाँच तीन दो का, तो इस प्रकार से उनको हर एक वैकेंसी सेंटर की जो भी वैकेंसी है उसमें मिले। तो इससे पहले SSC GD की जितनी भी वैकेंसी हुई उसमें NCC वाले बच्चों को एक नंबर भी नहीं मिला है, कोई भी इस प्रकार का फायदा नहीं मिला है। लेकिन हो सकता है इस बार NCC वाले बच्चों को इस क्राइटेरिया से नंबर मिले, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट का जो रूल है उसके अकॉर्डिंग इस नंबर से मिल सकते हैं। काफ़ी सारे बच्चे चाहते भी SSC GD इतनी इतनी बड़ी वैकेंसी में उनको ये नंबर मिले। तो दोस्तों जो मैंने अब आपको इस वीडियो में बुक सजेस्ट की और साथ में जो जो DOCUMENTS बताएं वो आपके पास में कंप्लीट होने चाहिए, नहीं तो आपका फॉर्म हो जाएगा रिजेक्ट। बाद में पछताने से कुछ नहीं होगा, बाद में रोओगे कुछ नहीं होगा, बाद में कुछ भी नहीं होगा। मैं आपको अभी बोल रहा हूँ, बाद में आप एफिडेविट लगा लेना, केस कर लेना कोर्ट में, कुछ भी नहीं होगा। उसमें साफ साफ लिखा होता है। इतने रूल आते हैं कि आप पढ़ोगे नहीं नोटिफिकेशन, क्योंकि दस पेज की ठेकेंगे। उसमें उनकी जितनी भी समस्या है उनका समाधान रहता है। जो भी बच्चे आज तक केस किए हैं SSC GD की नोटिफिकेशन पे, क्योंकि उसकी नोटिफिकेशन में बहुत तगड़ा वर्क किया जाता है और आपको हार माननी पड़ेगी। इसीलिए आपकी कोई भी मिस्टेक नहीं होनी चाहिए DOCUMENTS में, कहीं पे भी नहीं होनी चाहिए। टेंथ क्लास की मार्कशीट के अनुसार आपके टोटल DOCUMENTS क्लीन होने चाहिए। नए बनाओ या आपके पास में दो तीन महीने पहले के तो वो रहने दो, लेकिन जब तक आप ये काम कर सकते हो जब तक नोटिफिकेशन आती है। नोटिफिकेशन आपको बता दूं मैं कि आज और कल का दिन थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन तीस इकतीस तारीख तक आपकी नोटिफिकेशन आपके पास में आ जाएगी। दोस्तों जय हिंद, जय भारत।